मन में आस, स्वयम पे विश्वास, प्रयास निरंतर, यही सफल जीवन का मूल मंतर। नमस्कार, पहारी पोड़कास्ट में एक बार फिर से मैं भावना आपका स्वागत करती हूँ और आज जो हमारे साथ महमान आए हैं, वो नाम के तो बिल्कुल मोहताज है ही नहीं, सुप्रसिद विख्यात चमबा के जाने माने कलाकार राजीव थापा जी, हमारे साथ आज मौजूद हैं, नमस्कार सर, नमस्कार जी, नमस्कार, आज मैं आपको, अभी मैंने ये पहारी पोड़कास्ट शुरू किया है, तो मेरी दिली तमन्ना थी कि आप से भी रूबूरू हुआ जाए, और आप से भी कुछ बात जीत की जाए, बिल्कुल, बिल्कुल, मैं आपका शुक्रिया करता हूं कि आपने तो, चलो, सबसे बड़ी बात है कि आपने शुरू किया, मेरे जो भी सद्धे आपने शुक्रिया करता हूं, मेरा देश्य सर ये भी रहता है कि चंबा में बड़े सारे हीरे, बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं, जो अनमोल हैं, बतलब जिनका कोई वरणन शब्दों में तो नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी मैं चाहती हूं कि वो जो ना मायाब चीज़ें हैं, वो मैं कम से कम, जितना हो सके, सब के सामने ला सकूं, वैसे तो आप सब के सामने है ही, पूरा भारत जानता है. जो भी जहां तक भी और आजकी डिट में पूब्लिक पुड़ किलेकते, तो मां तक कह लुचाने वाली तो मेरे पूछाने वाली पूब्लिक है जो लोग मेरे को जानते जो मुझे उस ताइम यह वोटन करहिए कैसे कैसे वोट करते थे लोग मुझे पेचांद देने वाले लोग जो है वह पबर किये मैंने थोड़ी मैनत कर ली इसमें nurt either मैंने काता old गाने की सब्सक्राइब तरफ अापना focus बना करका बनाती है लेकिन उसमें आपका जुनून आपका होसला भी सबसे बड़ा फैक्टर होता है मैं यह मानती हो और सारे कामा तक दिक का सफर हम सब जानते हैं लेकिनु उसके आगे जो आपका सफर रहा है उसके बारे में मैं भी और सारे दर्शक भी सुनने के लिए जरूर बेताब होंगे तो आप प्लीज हमें कुछ बताएं सारे गामा जो था वो 2005 का था चैलेंज 2005 2005 का था वो और मेरे मैंने पहले भी कई इंटर्विउस में बोले हैं कि मेरे किसी फ्रेंड ने मेरे को बताया था कि टीवी में उस तेम आड आती थी फोन्स वगरा बहुत पुश्चिल से फोन होते ही नहीं थे लिए नहीं के पास में यह तो 2000 आई तिंक पता नहीं कब आया हुआ हुआ है तो उस टाइम पर हम लोग की सिच्वेशन भी आसा होता था हमको पता भी नहीं चल सकता था कि चमबा जैसे जगह में पैटे कहां क्या हो रहा है कहां क्या नहीं हो रहा है तो मेरे किसी फ्रेंड ने बताया कि मैं को की आउडिशन हो रहा है तो राजी भाई आप देख लो तो उस टाइम मेरे में जुनूर भी था और आज भी ऐसा नहीं है और आज उससे ज्यादा हो सकता है उस टाइम तो चलो मेरा एक था कि मैने पुस्ना है पर उस इसको मेंटेन करने के लिए निया तो जार पांच में मैंने जब ऑडिशन दिया जेहां से कैसे करके मैं दिल्ल वाई हमारे आजीज, हमारे मित्र बोल सकते, बड़े भाई बोल सकते उनको, प्यूश राज जी, वो दिल्ली में रते थे, उस तेम पे उनका अपना दिल्ली पे सब कुछ उन्होंने महावल बना लिया था, तो मैं कभी उनसे इवन मिला नहीं था कि मैं उनसे ज्यादा पहच तो मेरे को किसी ने बोला कि एक काम करना बोले उत्ते प्यूश भाई, तो फिर मैंने कैसे करके प्यूश भाई से कांटक्ट किया और प्यूश भाई के घर में रुके हम लोग, अच्छा जब आपका ओडिशन था, आउडिशन तो मैं देने गया था, एक्शली फेम अच्छा उडिशन जो तो दिली कांटल हो गया और सेम बढे इसका सारे घरमा का उडिशन है तो मैंने वह तो चुका था उसका तो उनी है सकता था आदिश जी आज जो आज दुनिया मेने नहीं है, वड़े वड़े ытविल्में बाग्वान, भड़े विनागानीं बहुत सारे गणहें उनके इंडस्ट्री में जो अमिता बच्चन साभ के लिए बहुत बड़े घाने में उसकों के पैर किने बुरूर विराने भी देश्अन एक यह होना बहुत जरूवी है आपको जैसे Godfather Godfather होना बहुत जरूवी है तो वो टाइम पे मेरे Godfather एक ही थे उस ते आज वो होते तो शायद में किसी और मकाम पे होता पर चलो कोई बात निया हमने अभी मंजिल का रास्ता वो जो है वो छोड़ा नहीं है बदला नहीं है उन के लिए मैंने एक पिक्चर के लिए गाया था गुरू दक्षीना इसमाइल जी का दरवार जी का मुजिक और एक पिक्चर आई थी कांची पिक्चर सुभाज गई जी की तो उसके लिए भी इसमाइल जी ने मैं अपनी बात बता रहा हूं ऐसा सिंगिंग की मतलब मेरे को confidence अब आता है जब इसमाइल जैसा इंसान मेरे को स्टूडियो में में मेरे गाने के बाद जी कि अब ते रहाना विख'llg तो मेरे को तखल्ली होग में तो नहीं морण देवदास जैसे इतनी बड़ी बड़ी फिल्बो का म्यूजिक किया शारुकान जैसे के लिए उनके लिए सबके लिए उन्होंने जब मेरे को बोले कि नहीं राजी ते रखाना अब ड़न हो गया तो मेरे को लगा कि मैंने किसी डिरेक्टर इतने बड़े-बड़े गाने तो जो प्रोड्यूसर थे उन्होंने उनकी बजास जैसे काने किसी बड़े सिंगर ने लें मतलब मेरे काने नहीं आए इवर मेरा फैनल हो गया पिजिक डिरेक्टर की तरफ से फाइनल हो गया और बड़े गाने जो बड़े ऍसाज़ी जब पोड़े-ड़े-नाम वाले बड़ जी आपको सच बात हुता हूं न मैं पाडी गान्दा पाडी मैं बड़ा गंदा जो भी गाया हो वह सेलेक्टिड गाय है कुझू चंचलो गया मैंने गाया उसको रुत्त संगडोनी गाया फिर यह मैंने एंडी डीवी में जिन में शोव बना था जुनून जिसमें रहत फदेली खान सार इला अरुन जी बैठें आनंद राज आनंग जी बैठें मेरे कॉंपुटिटर में मेरे साथ मैं यह कुझू चली आई मेरे यार प्यारूआ अच्च चतरानी हो तल राखा मेरे यार प्यारूआ का तिरे विछडे हो असी मिलना कधारी प्यारूआ का तिरे विछडे हो असी मिलना पशाखा त्यारूआ कि अरिजीत भी एक रियालिटी शोव से निकले हो आज जो उन्होंने जो नाम घमाया उतना बड़ा सिंगर आज कोई है नहीं हालांकि गुरुकुल में जब काजी काजी जीते थे तो लेकिन वो जो वीनिंग थी शायद उनकी हार थी जीता है ना झेए जो जीता हों फुब्लिक वोटिंग से जीता है एक बात को समझ्ड़ा है जो जीता जकर जाता है पुब्लिक को इतनाइ मोशनल कर दिया जाता है कि उनके आसू तक बिख ने गाना अपना भी कान घड़ा हो जाता है कि मतलब कैसे गाए या ऐसे से बच्चे निकल के आ रहे हैं पर उन्होंने ऐसे मंच पे गा रहे हैं वो लोग की उनको दूसरे मतलब जरूरत ही नहीं आज की डेट में मैं तो समझता हूं कि जो भी हिमाचल में जो यह कहीं पे भी बोजपूरी भी बहुत बड़ा एक अजी आज कल बोजपूरी गाना भी लोग बहुत सुनते हैं वह डांस नंबर हो गया आई यह पंजाबी गाना पंजाबी गाना जो इंटरनेशनल लेंगविज वो तो पूरी दुनिया पंजाबी समझती है असीवी जी यह पंजाबी गुषिए माल कृच्टर का जो उसको जैसे मैंने उस पर गाया चूनन में नहीं बहुत पसंद किया जो पूने आएक ईआ व Tout सबाद उसके बाद बना इसों ही नही OM नाम का होता है नाम करने के लिए घिस चेखल करना पड़ता है एक असानी से अगर किस जी को बहुत बड़ी चीज हासिल नहीं हो सकती है उपर वाला रुलाता है सच भोना तो मेरे कुछ गाने मैंने अपनी तरब से भी कॉम्पोज करता हूं लिखता भी हूँ कुछ प्रोजेक्ट मेरे जो है वह आने को है किसी पर मैं काम कर रहा हूं कुछ जैसे इसमाहिल जी के लिए कुछ गाने घाए वह भी अपकमिंग है में इसको अपनी तरब से जो मेरी आवाज कोशिश करता हूं मैंने सुनें बहुत सारे सिंगर सुनें यह से हमारे पहले तो मैंने सबसे पहले फोक को जिसको मैंने सुना है वो पिर राज जी ज़िया चोटे-चोटे अंदे दी ऐसे जिता है मासुवा उनको सुना था उस टाइम तो फिर दिरे दिरे अपने मेरा एक रूह था वो गसलों की तरफ चला जया तो मैंने विरूस टाइम बच्पन से फिर मैंने एक टाइम पे गुलाम अली साब को सुनना शुरू किया मैं उनके साथ मेरी किसमत देखोगी मैं गुलाम अली ज़ाव के साथ बैठा एक चब मैं सारे आव हम वह था तो थो शकिया में एक तो यह पुम्त बने कि मैं तो मेरे खूलाँ result के साथ . जिन्हों ने और्गनाइजर ने हम को पुलाया था, वंहों ने घुलामली साथ को हमारे शोग के साथ में घुलामली साथ का में पुरफ्रफॉम्र होने वाला था तो गुलाम अली साब को जाना था दिल्ली तक और एक ही गाड़ी में जा रहे हैं तो मेरी किस्मत की मेरी किस्मत की उनका मतलब हाथ पड़ जाना सर पे उतना ही वहता है फेस टू-फेस होके अब यह सब चीजें जो है ना यह मतलब हमने अपने आप में मैसूस किया हुआ है बिल्कुल इतने बड़े बड़े हमारे शो में इतने हारी पर साथ चुने सिया साब आये है ना देखा एक खाप तो इसलसल हुए बड़े बड़े गाने जिन्होंने दिये उनका सर पे हाथ पड़ना ही जो उनका जो शरीर से जो वेंज जा रहा है उसमें ही बहुत कुछ सि तो गुलावली साब के साथ बैठा है मैं उनकी घजले सुना ही गुलावली साब ने अदेश जी को फोन लगाया अदेश श्री वास्तरव जी को कि उनको उन्होंने भी देखा हो गाए उस सारे काम बहुत हिट था बहुत हिट बहुत इस पें इंटरनेशनल कोई लंडन से क तो मतलब थे तो उन्होंने अदेश शी को फोन लगाया मुंडा बैठे हो गया रजीव ते बहुत सोना गांता है या उनको उनकी पचास गजले सुनाई गुलावली साब की अच्छा वह फ्रंट में ड्राइवर के साथ में बैठे हुए थे मैं क्रॉस पे था इधर संचाल मेरा किस्मत बोलों कि मैं एक चंबक आओं ऐसे उनके साथ में बैठना भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है मतलब मैं उनसे जब पहली बार मुलाकात हूं तो उनको सुन सुनके अपने आपको आज भी सुनता हूं अभी भी मैं आ रहा थो गाड़ी में उनकी घजले स सुनता हूं जो सीखने वाली चीज है मेरे को सुन करिथ जिससे मेरे को मज़ा है रू तक उतर चाहिए महंदी असन जाहिए को सुनना नुसर majors में रहार चाहिए क्लासिकल में नहीं गाता हूं我 तो मेरी कुछ चीजें जो योट्यूब पर हैं जैसे आपका आपने ब्रोड कास्त अपना नयाना शुरूर किया तो मैं अपने जो बहुत ज़्यादा प्रमोट नहीं किया राजीव चमबा करके मेरा यह तो मैंने प्रमोट नहीं किया था प्रिटाम से चल रहा है उसमें वीडियो कंटेंट भी बहुत जादा नहीं डालें पर यूटुब में अगर राजीव चमबा सर्च करेंगे तो मेरा सारा ही आ जाता उसके जे घजलें मैंने घजल किया था हो ना इवादत सी हो गए आतिश इश्क में जलना एक आदत सी हो गए तुम पे आहे ला मेरी बेकसी का ये इल्जाम मेरी दीवानेगी में मेरी ये हालत सी हो गए तो उसकी कॉंपोजिशन मेरी है और उसका म्यूजिक भी मैंने किया ठीक है तो उसको लिखा है पृत पॉल सिंग जी जो आज की डेट में जिन्होंने चंबा में अच्छा उस टाइम पे वह एडियम बर्मवर थे जब उन्होंने लिखी थी तो उनका एक घजल था घजल जो मेरी एक उनके साथ में काफी अच्छी कंबिनेशन है और वो लिखते हैं तो मैं उसको कॉंपोज करता हूं दो तिन गाने हम लोगोंने साथ में एक मेरी शाम मे उसका भी हम लोगोंने वीडियो इस पर डाला हुआ यूट्यूब पर डाला हूं बहुत अच्छा बॉलीवूड स्टाइल गाना है लोग देखे उसको तो अच्छा लगेगा सुनेंगे तो अच्छा लगेगा एक गाना मेरी शाम में किया था एक किया था फुरकत बहुत जलना एक आदत से हो गई तुम पे आए ना मेरी बेकसी का ये इल्जाम मेरी दिवादगी में मेरी ये हालत से हो गई तेरी पुरकत में रोना इबादत से हो गई ये जरूर सुने मैं तो बहुत अच्छी घजल है ये बहुत अच्छा कोशिश किया था हम लोगों ने उसके बाद किया था हम लोगों ने अभी मेरा एक लेटस जो बजन आया नीलकंट उस पे भी बहुत मतलब लिखा मैंने उसको मेरे दिमाग में काफी टाइम से चलना थ तेरा नमरो तेरा साज रे नाचे जब तू तो नाचे गोरं तेरे साथ रे ओ मेरा नीलकंट महाराज रे तो इसका एक अंत्रा एक अंत्रा मैं जब मुजिक डिरेक्टर के साथ था तो जो प्रडूसर जो है वो मेरा दोस्त रमेश रज्वू है तो लाइन प्रडूसर है तो उसने बहुत अच्छे लेवल से उसको शूट किया और मैं लोगों से जरूर यह बोलना चाहूंगा कि उसकी गाने को जरूर सुने नीलकंट को नीलकंट को सुने बेरा यह पर्कत जरूर सुने फिर मेरी शाम है जो भी बहुत अच्छा गाना है एक तूही तूह करके अभी जास्ट हम लोगोंने प्रड़े टाइम पेले डाला मैं बोलता हूं कि उस गाने को जरूर सुनें वह लिखते हैं और आप कंपोज करते हैं यह भी मतलब हम लोग का को इंसिडेंट होगा कि हम लोग अचानक से मिले 31 दिसंबर को बर्मवर में किसी पार्टी में तो वहां से हम लोग का सिलसला हुआ कि उन्होंने भी सुना कि यार सबसे बड़ी बात हुती गाना निकालना गाना निकालना तो आसान लोगों तक जो लोग सुनते उनको लगता बहुत आसान है और बड़े प्रोजेक्ट पर काम करना उस पर स्पांसर सी पर गाने को निकालने के लिए जिस लेबल से हम लोग काम करते हैं वह मतलब एक अच् बुक करना उसके लिए प्लेयर चाहिए मुजिशिंस चाहिए साउंड इंजिनियर चाहिए है ना यहां से वंबे जाके आना जाना वंबे का स्टे उतने दिन वहां पे बैठके काम करना तो एक उस पर हो जाता है मामला तो जो भी हम लोगों ने बनाया गाना वह बहुत अच् मेरी शामे तू ही तू अभी लेटस्ट मेरा जो नील कंट आप बता रहे है वो शिवरातरी आने वाली उसको जरूर सुने तो सारे गामा इन सब चीजों के बाद सारे गामा यह सब जितने भी रियालेटी शू रियालेटी शू एक्शुली क्या है जब तक चैनल पर दिखते हो ना तब तक तो स्टार है आप जैसे इस दिन आप चैनल से गए चैनल का सीजन खतम जैसे चैनल से दिखना बन रियालेटी तब शुरू होती है जिस्दगी कि अब क्या गरना है बहुत बढ़िया बात बोली आपने एक ही रियालेटी शो के बा तो दिखा रहे हैं पर मिलने के लिए भी वहां तक पूँचने के लिए उसमें कैलीबर होना है ना है वह ऐसे भी नहीं लेए रेलिटी शोज भी आपको ऐसे थोड़े ना बुला लेंगे आप में बात होने चाहिए उसमें ऑडीशन एक उसमें एक उडीशन थोड़ी होता है उसमें ऑडीशन क्लियर करते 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 जब बड़े लोग सुनते हैं उसके बाद चैनल तक पहुचाते हैं लोगों को लगता है स्क्रीन पेक दम दिख्या असा नहीं होता ना बहुत सारे रांड्स अपो दस-दस-पंदरे-पंदरे रांड्स क्लियर करने पड़ते हैं फिर भी मेरे को पता है मेरे पास में चंबा क पहुचा है गा के देख लो तुम भी भी रहे क्योंकि जो मैंने गाना वो नहीं गा पाएंगे उसको क्योंकि मैंने उसको बच्पन से सुना है अब एकदम सुनके आखमे में बसी हुई चीजी है है हूँ है एक पुरे र्याजी गले वाले उनको सब कुछ करेंगे उलोग पर एक जो रूव है ना, जम्मा के फूप को जो टच करके जो गायगा. अब बाद उपले तूं किया करी होई हो. कोशिश करते हैं बहुत लोग गाने का इसको, बहुत लोग हैं भी जो गार है अच्छा भी गार है, पर कहा है ना, कि हमलों का कल्चर को एक चीज़ आपको बताता हूं. जहें बहुत अच्छा है संस्कृती बहुत रिच्च है एकदम पुर्व हिमाचल तक ही है ना क्यों बता है बहुत बढ़ा बैरी पंजाबी जो है ना वह इंटरनेशनल आप कहीं भी बोलोगे हैं यहां से उठके कोई पंजाबी जाएगा लंडन पे पंजाबी बोलेगा तो अब कैसे कर सकते चीज को हम लोग म्यूजिक जरूर सुनेंगे जो इस्टूमेंट बज रहे हैं लोग उसको एंजोई करते हैं या अब म्यूजिक का तो खेर ऐसा कुछ नहीं है म्यूजिक दिल को चूने वाला होगा चाहिए जो चीज जैसे अब आपने जो दो लाइने का के सुनाई दिल को चूने वाला होगा तो कोई न कोई सुनता हो उसको आज की डिट में चले रही हैं टंडार से पे रहा हैं मतलब आज़की पे जो कि अच्छा है आज की डिट में क्या हो गया ना कि सोशल मीडिया से पेसा आता है लोग कमा रहे हैं बहुत अच्छी बात है पहले ये सब चीज नहीं थी नहीं थी एक यह वह एक जुनून होता है कि पैसा कमाना है और यह बहुत कम है आज कर देखो एक हो में पैसे नाम सकते हैं कि आपका कैलीवर होना जाँ कोई पीचक्र नहीं होना जाँ कोई काम? पे लगए रखे कि मेरे को कोई बात नहीं है काम नहीं मुलना है पर अपना जो जो गाई की और सुनो ना यह फिल्ड ऐसी है ना अगर जिसको जिसमें मन्जिल बना के रखे हैं मेरे को यहां पहुचना है तो वहां तक पहुचाने के लिए उपर वाला रुलाता होता है फिर जितनी बड़ी चीज के लिए आपको सोचेंगे मतलब आप समोज लोगी आपकी परिक्षा भी उतनी खतरनाक हो रही है अगर आप में वो कैलिवर है तो मतलब है कि मुझे तो लगता है कि जैसे पारली बनिया है जो अभी आपने काया कुण्जू चंचलो मैंने एक अपना चंबा का ही लड़का है जतंदर पंकज मेरे पास में एक गाना पड़ा होगा था ठीक है तो वह मेरे दोस्त ने लिखा चंबा के यहां अजे आदा अच काफ़े टाइम से चंबा के पास में बहुत अच्छे मेरे दोस्त हैं वह तो वह भी बहुत अच्छा लिखते हैं कई चीजें जो उनकी लिखी हुई मैंने कंपोज करके रिखेंगे जो इन फ्यूचर जो जो क्रीम होगी वह निकाले अच्छा सर एक मेरा प्रशन था आप स कि मैंने सुना है सुना जहिसे तो आज आप से रो करें तो अब तो मुझे नहीं लगता लेकि मैंने सुना कि जो रजीव सर जी आ रजीव अजीव भापा जी है वो आप शायद वो शब्द सही है या नहीं है लेकिन एटिटीड ने लोग एक्शुली क्या है ना हम लोग मैं आपको एक सही बात बता हूँ जे बताए है लोगों ने हमको जिस तरीके से देखा है ना टीवी पे तो लोग हमसे बहुत सारी चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं बि अगर किसी से मिलते हैं अगर उसको दूसरे को टाइम ने दे पा रहे हैं तो उनको लगता है यार यह बंदा तो शाला आज की डेट में बात नहीं करना हमसे अटिटीट आ जाए इसमें उनको यह नहीं पता कि वो बंदा जो अपने जदो जद में जो चला हुआ है ना तो कहां चाहेंगा बताओ आप अपने मन्जिल तक पहुचना है लोगों को साथ लेके रस्ते में जो हमारे साथ में पबलीक ही तो मैंने पहले भी बोना जो पबलीक ही खड़ा नहीं करेगी तो हम लोग कैसे हमको सुनने वाली पबलीक है कि अपको एक धुन में चल रहे होते ह सच बात बताओं तो भी सच्छे अपनी जगाते हैं हमारे पास उनको भी लगता है कि यह तो हमारा पुराना दोस्त है यह पर चक्कर गया है हमारे से मतलब बात किया वीना निकल गया पर यह होता है कि पबलीक के बीच में बड़ा मुश्किल हो जाता है जब हम लोग यह हम हमें पुब्लिक जितनीवी हो जिनसे मैं मिला हूं अगर वो लोक कभी बोले मेरे को किराजी तेरे में आटिथीूड तब मैं वो लोकि शायद मेरे में आटिटूडір है नहीं मैं वही तो आपसे कह रही थी जब तक आपसे नहीं मिले थे तब तक तो डाउट था कि पता नहीं कैसे कैसे बात होगी किस तरह से करने पता है तो देखी रहा है ना उपर वाला को होगा एक चीज़ मताऊं आपको मेरे नजर में ऊपर वाला इपने दिख्छा है अंदर वेठा हुगा अपनी नजर में सही हो ना जी मैं जो कर रहा हूं बिलकुल है मैं वैसे भी बड़ा मैं spiritual इंसान है मैं अध्यात्मी कूं मैं धार्मित्नी मैं सच बता हूँ मैं मंदिर पुजा पाथ बहुत कम करता हूँ मेरे घरवाले भी भूलते हैं भूलते हैं अप्ठी करी का दे ना रज्यू तू दूपत्ती भी कर ले कर ले तू यह हूं दा मेरे जिसने मेरा मन करना आँ यह हूँ मैं अपू खरदान तुमार के पता मिर दो अजाना मेरी जाता कर रहं हो जाता है मतले बात कर रहूं रो रहूं कौन होता है मेरे भी आतमहित ओवnia जिसनेु में बात कर्थाकर रहा हूं वह कुछ्ले गाओ अ यही तो भावान तो बड आदत करन देनाल गल बन भी है, आजनीत कल बन भी होई वाली बात है, अपना मन साफ रखो वह गलत काम से डरो, बेलकुल, किसी का मेंप बोला ना मनने तुकाना कुछी रहा, खाम को गुछी रही आत्मा, वो बद्धुवानी देनी को, अच्छा काम करने को मेल जाता बगैर जोटा काम भी कर देता ना, जोटा करी खुशी कुशी देदना, बड़ी चोटी चीज हुंदी, पुर्वा मेरा दिन मने, मतलब हो गया मेरे मेरे पुचा दिया अपना, मेरे दिन बन गया, मेरी आत्मा खुश है तो हो गया, अपने फुलफिलिंग हो जाता है, अमारा जोटी सी नहीं है, बात बहुत बड़ी है, कि जो अगर हम किसी के आत्मा किसी रूप को या किसी के जहरे मुसकान ला सकते हैं, तो यह अपने आप में इबादत ही है, बशर्ते आप मंदेर, मस्जिद, चर्च कहीं भी है, मैं तो बोलता हो जी, अपना भी मन दुखा, मन मत दुखा होगा दे, कि हमारे अंदर परमातमाया मार जो कस्टी होईगी तो अपने आत्मा को कस्टी दे दी, जो चाहिए वो मतलब, बहुत उंदर बात, जो हमको चाहिए, वो होना चाहिए, गलत वतरिके वाला नहीं, मैं, कभी मेरे मन कर गया, कि चलो यार, इधर से गुज पूर-पूर के बरा-पड़ा हो ना, वो भी तरम तो आई है, ना, घर में हमारे मतलब पूरा, पूरा रिते रिवाज करें, जिस टाहिए, जो हमारी संस्क्रिति है, उसके मतादे, जो हमारी सिखाया पूरा, राम, भगवान, कृष्णा, भगवान, मा, काली, सब की पूज पूरा, एया होती है, ना, वर चीज़ बतातरे, मैरे जल पूज लाइ भगवि तमटरा करता है, जिस मिल मेरा मान कह रहे है, यूरा इसको किसी को पता करता हैं, वही मेरे लिए रियाज है बिलकुल अभी कोई बोले कि यार तू बे रियाज मतलब ही होई है रियाज जो मन से जुड़ा हो और आप उसको साध रहे हैं उसको गला खोलना अब एक पीचिंग का मामला होता है सिंग में एक चीज बता रहा हुआ कि कई किसम के गल है प्यूस बहरा तूसी गलास दिख्या हुआ है मतलब घजल गाई कि का जो बेस इस तूश्ञा मेरे पास ही आते हैं जब तक मतलब मोड है कि राज्जु का मतलब जाओ जाओ इसा जीते है ना म्यूजिकल को भी और साथ में बढ़ गई तो वाव वाव कोई ऐसी हमारी कोई ऐसी बात नहीं देखी जब मन कर रहा है तो वह गा रहा है उनको चीजें सुना रहा हूं तो उनको भी अच्छी लग रही है है ना तो जीखने को मिलता है विब्लकुर सीखना है अबेशा तो उसको सुनूं ना जिसे को जिनसे सीकने को मिले लताजी से जाने क्या बात है नेंद नहीं आते वड़ी लंबी रात है जाने क्या बात है जाने क्या बात हैं और ने नहीं आती बड़ी लंबी राती है इलचे तो सीखने को मिलता है ना हमारे में तो attitude की बात करते हैं ना मेरा अगर ऐसा ही टाइम आई जाना तो आपको पता हुआ है मैं सारी नमस्जी पहले मैं या पर यह चौमिन का फास्ट पुड का भी किया बने आपको पॉस्ट ओफिस सामने चमड़े अगर वैसे वक्त भी आजा तो मैं वैसे भी त्यार हूँ आज के बच्चे को बूल के दिख्खो बांडे दो एक बात बता रहा हुआ ने ने थीक थीख बोल रहें आप बल्कुल सही बोल रहा है अगर वैसे टाइम आ तो मैं उसके कान आ या है एक उन्दा गान आ या दो लेज्सेयां बोलने के दो तरीके से गाने को भी डिस्क्राइब कर सकते हैं मतलब कि संगीत जो है विजन की बात है कि आप किस नजरीय से आप देखतें और क्या जाते है उसके बारे में इसलिए मैं सेलेक्टिट करता हूं बहुत कम करता हूं अभी वो दिखते हैं देरे देरे जैसे जैसे मावल बनेगा आपके चैनल के दुरूबी क्या पता हमारे कुछ काने चल पड़े हैं मैं तो बोलता हूं कि साथ साथ में हमारे काने चल पड़े आपका चैनल पड़े पहली बार मैं चम्बा में किसी को मतलब ऐसे इंट्रिव दे रहा हूँ, मतलब इससे पहले मैंने ऐसे कभी, नहीं, हमने सुना भी नहीं है, कभी आपने, कभी अपने, यह तो चलो मेरे को काकू राम, हमारे चम्बा के बहुत अच्छे अच्छा लड़का है, उपरवाला, ड कि ऐसे आपको फोन आएगा, राजी भाई, ब्रॉडकास्ट शुरूप कर रहे हैं, जबा से, तो मैडम का फोन आएगा, आपको तो आप फोन उठा लेगा, मैंने कहा है, आपकी बात को रोक रही हूँ, कभ को भाई, को मैंने यह कहा था, राजीर सर मेरा फोन उठा लेंग अलो, आजी, कौन बोलना है, दोलना जुना आपकाने, अबे यार, रहा तो हीरी दो जीरी, सुनाने ने जुनाना, बड़ा आटिटूड आईगे रहा, ऐसा होता है, लोगों को आटिटूड क्यों लगता है मेरे मेरे, वो बोलते जित्ते मिला, दोलना जुनाना है, अबे और कुते कान दे तो डिचलना है, अब मैं गाना नहीं सुना होता, उनको लगता है इसको देटूड आगे, कैसे उनको इसको कैसे पूरा करूँ, उनको मैं कैसे पसली दिलाओं कि यार, फिर मैं बोलता हूँ चलो यार, तुजी बोल देने कि मेरे अंदर आटिटूड है, अभी भी मैं बताता हूं को ना, मैं ल्यांदा ना, घर आंदा, मम्मी उन दे, बुजुर्ग होगे, पापा मेरे 2007 में एक्सपार होगे थे, वो भी आर्मी के रिटायर थे, ठीक है, तो मेरा छोटा ब्रदर वो आर्मी में, वो कभी बिचा रहे चाहिना बॉर्डर में, कभी क बैश्मीर बॉर्डर में यह कर रहा है, तो मैं आता हूं तो घर पे, मम्मी होते हैं, चोटे ब्रदर की वाइफ है, वो इसकी बेटी होती है, तो कई बारी मम्मी बोल दे रहा, सिलिंडर लिया ना, तो आप तो उनके लिए राजुई है, तो रही कहा है, मैं बना पिट्ट के लिए कौन करेगा बताओ, जो मेरे को करना है, वो भी बड़ा टाइम जा रहा है, और लग सकता है टाइम ऐसा नहीं है, कलनी मिली जाना में तो रखना पड़ेगा, मैं तो समझता हूं कि शायद जो हम लोग उस टाइम पे सारे गामा में जो गाया था मैंने, आज की पांस तो, क्योंकि उसके बाद घजब होता है, अम लोगों ने गालिया, इंडस्ट्री में हम लोगों ने डांट सुनी है, गालियां खाई, बड़े-बड़े मिसिक डिरेक्टर है, गालियों से शफर शुरूआ, गालियों तक चलता गया, गालियों कोई भी अपना मज़ प्रशाद है, अगर सुन लिया, तो गाओ के नहीं सुना तो निकाल दिया जाओ, निकरने के लिए तो गिसना जरूदी है, तो सुनना तो पड़ेगा, गालि भी इसलिए होता है, तराशने के लिए, अब हीरे जो या सुनने जो भी तो मढ नहीं पुंदा, ठोक्का ता जंदीगी में चैए, यह सब चीजे भी मतलब, यह सबकी है, कि सारे गामा के बाद मैं सच बोलू ना, तो मैं अब भी तक एक्सपिरिंस ही ले रहा हूं, अब जिन्दीगी का, एक्सपिरिंस ले रहा हूं, बसकि, सीखी रहा हूं मैं लेकिन आप सबसे बड़ी बात क्या ह आप चल रहे हैं, चलना ही तो जरूरी है, तो आप महुंचेंगे ही, यही तो मन्जिल का यही तो शर्त होती है, महा चामुंडा हमारी चंबे बैठे रही है न, असी जगह रहे, अप्पू असी जगह रहे, मैले दे नगी है, शीव जीदे को उतंदर बैठे दे, मनी मेश असी जगह चेड़ा चंबा, हमार जो ठीक है, बोले न, आज जी कर रहे है, अभी थोड़ा सा, न, वो करेंगे जरूर, जो आप चाहते हैं, असी मैं जी यहां, इस्माइल जी करने काल किती है, इना करने काम किता है, तो अमेशा भूतते हैं, मैं तो गड़ी बंगले पिछ के नहीं दोना हो, इनको अपने पीछे दुडवाना है, तब मजा है, बोलिया, एक रिस्पेक्ट होंदी, न, पैसा कमाना, बंबे जी जगा अंदर कोई बड़ी बात नहीं है, बार में गालो, कितने बार हैं बंबे में, दिन में दोजार भी कमाएगा, तो साट अजार पे मेंना कमा लेगा है, एक बात कर रहा हूँ, है न, साट अजार बड़ा है, एक के लिए बंबे में, सेकिंड, अगर उसका ज्यादा इजच्चे देता है, और कैस्ता जॉइन कर लिए, स्टेज पर गाई लिए, है न, स्टेज पर गालो, पैसा भी कमा लोगे, थोड़ा और हो जाएगा, तो लोग और सुलूट करेंगे, तुमको वहाँ, स्टेज कर रहा है, परफॉर्म कर रहा है, इतने भी स्टेज कितना, उतने भी कितना, पैसा कमा रहा है, इंजट भी मिल रही, प्रॉपर नाव का रहा है, स्टूडियो चाहिए, माइक्रोफोन, जहां पे अपने बाग कि कोई बाहर में घार है, तो वो शायद जिम्मेदारिया है, कहीं कुछ है, वो जल्दी ही टूट जाते हैं, शायद वो लोग, मुझे ऐसे लगता है, तो इतना यह हो चुके हैं, कि जिम्मेदारिया भी हैं, पर कई लोग पैसा जल्दी कमाना चांद देंगे तो वो पैसो के साथ समझे होता है, वो जुनून उनमें शायद नहीं होता है, वो कुछ टाइम के लिए होता है, एक क्या होगा ना कि फिर बाहर में भी तो सिंगर्च चेंज होते रहते हैं, बाहर हो, स्टेज भी किसी, स्टेज ऐसी एक ऐसी जगा आया दूसरा गया, दू कुछ भी हो जाए, मंझेल हमारी आओ जाए रहा है, जिससे भी निकलना है, मोड कोई भी हो, कोई भी हो, अचा एक और को में दिमाग के प्रशन और दिक जाते है लुगे, मिंजर का भी पता निया, देखो एक बात बताओ ना, मिंजर का ठीक है, मैंने लास्ट ये नहीं ग होता है डॉमिनेटिंग वाला में चीज क्या हो गया कि जो फॉन कोल्स मंत्रियों के छोटे-छोटे जो दे एक दो-दो जार वाले सिंगर अब यह भी ऑफिसर्ज भी सच्छे होते हैं कुछ द्याना कुछ एक तो बीच में यह जो होते हैं उन्होंने भी नाइट लेनी होते हैं अब राजीव जो भी है मैं तो बोलता हूं ठीक है कोई बात नहीं मिंजरंदर रोज ही अरे साल ही ले प्यता भी लोग काने बहुना है रहा है जही गाने गाहे करता है लेकिन आपक जहां से भी निकलता हूं मेरे को मिन जो बड़ी दालांदे है और दूसरी बात है कि अभी यहां पर प्रशासन का मामला जब आ जाता है ना और टाइमिंग का भी थोड़ा शायदे शोड़ा मैं चाहता हूं कि चलो कोई बात नहीं थोड़ा बेशन्स रखके चलते हैं एक जात कुछ मेरे प्रोजेक्ट्स हैं अभी आने वाले जो उपर वाले ने चाहा तो बनाएगा अपना एक मामल बनाएगा तो फिर शो करने का भी मज़ा है क्या करना प्रशासन का भी थोड़ा सा इसमें रहता है कि पता नहीं क्या रेजन है मैं तो उनको शायद वो ना मेरे रच में बता रहा हम मेरे को वहां भी फीर होता की शायद मेरे को सामने पर स्वार्फॉर्म करने के लिए तयरे को और करना पड़े AGA मतलब तू कमलई का सामने ले पानदरा को इसमाइल जी के सामने वंका सर्ण का लिए पाइoks sound करने के लिए तेरे को और मृनत करनी है जब कोई बात कोई नी कोई वक्त आता है न तो सब कुछ मानने भी होता है और सब कुछ सही भी लगता है ड़ेकिन वक्त भी उनहीं का आता है जो लाने की क्षमता रखते हैं यह बंदा जुँका है मेरे को निःट तक कि बंबे पुजी जाना वर मैं चंबे कर दो तक में दो उनल है इस तरह ने बाता नहीं जा है ए मिरे नाम से बना दिया हूं नहीं को इमाचल से बाहर अगर कोई जानते हैं थापा थोड़ी जाना तो आजीव चंबा जानते हैं में को चंबा के नाम से जानते हैं मेरा नाम भी बुल देते हैं आज तक मैंने एक भी नेपाली गाना मार्केट पर नहीं लेकर आया हूं जो कि वो पूरा नेपाल फिल्ड मेरे खाली है नेपाल जाता हूँ आत्मे रखते हैं मेरे को एक बात कर रहा हूँ तो मैं इमाचली को ही अभी तक प्रमोट करने के लिए लगा पड़ा हूँ जानम तो मेरे इमाचल का ही है अगर मैं उस तरफ का भी काना निकाल दूना तो वहाँ भी तो मेरे को शोज की कमी नहीं देगी एक बात बताओं मैं चाहता हूँ कि पहले यहीं से उठूं मैं जिद है आपको जिद है तो जिद है लेकिन पूरी होगी करके रहेंगे जहां क्या बात है अच्छा आप मुझे थोड़ा सा आपने बताई दिया कि आप क्या करने वाले हैं अपने जुनून के बारे में अपने होसले के बारे में आपने सभी कुछ बताया लेकिन जो हम थोड़ा सा यह जानना चाहते हैं कि जो आने वाला सफर है आपको सफलता मिलेगी जो आप चा इतने बड़े चानल में दिख्या है, वा क्या पता कितना पैसा खमाई ले रहा है, एक बात है, लोग सुझते हैं, अब मैं चोटा सा काम करो तो लोगों को लगेगा यार इतने बड़े काम के बाद यह बंदा यहां काम कर रहा पता नहीं, इसका क्या होगा, उनको दोड़ी कि वो काम भी मेरा जो, मैं चुक्चाप कर रहा हूं, मन्जिर के लिए ही मेरा हूं, किसी को बता के नहीं, मैं टाइम पास कर रहा हूं सिरफ, वक्त गुजार रहा हूं वहां के लिए, वो आपका सबर है, मतलब समझ दो कि मैं पैदल चला हूं अबी, कोई बात नहीं, पहुचूँगा, कच्वे की चाल पहुचूँगा, आउंगा जिस दिन तो परवाला है, जरूर, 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 आपके, मेहनत के आगे तो भगवान को भी जुखना बड़े कर रहे हूं, भगवान को तो खैर हूं बहुद आते हैं देने के लिए, अगर आप द जिल से या अपने जुनून के साथ चले हैं ना, तो भगवान को तो खुद आना ही पड़ता है, आपने भी सुना होगा, ने, बिल्कुल, बिल्कुल कोशिश हमारे जा रही है, बाकी देना ना देना उसके उपर है, जिए, क्यों नहीं, हम सब की दुआएं, देना ना देन जल तक जल्दी पहुंचे और हम आपको उस मुकाम पर देखने के लिए बिल्कुल बेताब है, जहां के आप पहुंचना चाहिए, आप लोग की दुआ, आप लोग करते रही है, और मैं भी अपने पास से जितना बगएर बोल ले ही जड़ा हुंदा है, मैं अपने आपको अपने तरीके से, मेरे को कोई इतना ये नहीं है कि मेरा कली बड़ा बड़ा गान आई जाए, ऐसा नहीं है, उसके लिए मैं सामदाम नहीं करूँगा, मैं वही काम करूँगा, जिससे मेरे को लगेगा कि ये गाना अब आया, और मेरे अब मजा है, बहुत अच्छा लगा आप से बिलके, और आप एक मैसेज जरूर दें, अपनी तरह से हमारे दर्शकों के लिए, मैं दर्शकों को ये ही बोलना चाहता हूं कि ये जो मैडम ने जो ब्रोडकास्ट जो शुरू किया, इसको आप लोग जितना हो सके देखें, जितना हो सके शेयर करें, और इस चैनल को उठाने की कोशिश करें, ताकि ये और भी हमाचल के या कोई भी बहुत जो एक लेवल के जो आर्टिस्त हों इनके चैनल पर आ सकें, और आपने अनुभाव आम से बाढ़ सकें, बिलकुल, बिलकुल, जिदेखो, experience share करने का मज़ा भी आता है, जहां पर, जिन्होंने experience कि किया हो, जिसको पता ही निए उसने का experience है, मैं तो अभी में मैंने बताया कि मैं आज भी experience ले रहा हूं, सुनता हूं, सुनाता नहीं, लेकिन आप प्यानुभाव आपको बहुत कुछ देखे जाएंगे, मैं वस द्वा गतना है, और बहुत सारी ब्लैसिक, बहुत बहुत ध